नमस्ते बच्चों, Hindi कक्षा में आपका स्वागत है। ग्रेड छ। आज के पाठ का शीर्षक है शब्दों का सही रूप लिखना, करेक्शन ऑफ एरर्स। आज के पाठ का उद्देश्य शब्दों का सही रूप लिखना। रेखांकित शब्दों के शुद्ध रूप को खाली जगहों में लिखिए। चलिए उदाहरण एक देखते हैं। पांच वाक्य दिए गए हैं और प्रत्येक वाक्य में एक शब्द अशुद्ध लिखा गया है, उसको सुधारना है। चलिए एक एक करके शब्दों को सुधारेंगे। पहला वाक्य है, किसान खेत में सिंचाई कर रहा है। यहाँ पर सिंचाई गलत लिखा गया है, चलिए उसको सुधारेंगे। सिंचाई, देखिए सिंचाई में छोटी ई होनी चाहिए। किसान खेत में सिंचाई कर रहा है। दूसरा वाक्य, लड़कियां ने सुंदर भजन गाया। शब्द को सुधारिए। ने कारक के कारण स्त्रीलिंग बहुवचन शब्दों में यो जोड़ा जाता है, इसीलिए कहेंगे लड़कियों ने सुंदर भजन गाया। तीसरा वाक्य लेते हैं, मैं अगले साल ग्रेड सात में पढ़ेगा।
पढ़ूँगा। भविष्यकाल में मैं के साथ ऊँगा जोड़ा जाता है। मैं अगले साल ग्रेड सात में पढ़ूँगा। चौथा वाक्य, चाचा ने एक सुंदर कांवड़ बनाया। बनाया शब्द को सुधारिए तो। वाक्य में ने का प्रयोग करते समय हम प्रश्न पूछते हैं, चाचा ने क्या बनाया? उत्तर, कांवड़। कांवड़ शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, इसीलिए कहेंगे चाचा ने एक सुंदर कांवड़ बनाई। पांचवा वाक्य, मेरा मित्र की गेंद खो गई है। वाक्य को सुधारिए तो। मेरे मित्र के बाद की कारक है, इसीलिए हम कहेंगे मेरे मित्र की गेंद खो गई है। चलिए अब हम उदाहरण दो को देखते हैं। वाक्य दिए गए हैं, चलिए एक एक करके शब्दों को सुधारेंगे। पहला वाक्य लेते हैं, रोहित उस दिन नहीं आया था। यदि दीन बड़ी ई के साथ लिखा जाता है तो उसका मतलब गरीब होता है, लेकिन यहाँ पर हम दिन लिखेंगे छोटी ई के साथ। रोहित उस दिन नहीं आया था। दूसरा वाक्य, मामी ने अच्छी कविता सुनाया। इस वाक्य में हम प्रश्न करेंगे, मामी ने क्या सुनाया? अच्छी कविता। कविता शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, इसीलिए कहेंगे मामी ने अच्छी कविता सुनाई।
तीसरा वाक्य लेते हैं, देखो पक्षी उड़ रही है। इस वाक्य में देखिए, है बहुवचन रूप में लिखा गया है और पक्षी पुल्लिंग शब्द है, इसीलिए कहेंगे देखो पक्षी उड़ रहे हैं। चौथा वाक्य, तू प्रतिदिन आवृत्ति करते हो। इस वाक्य में देखो, क्रिया करते हो से समाप्त हो रही है, इसीलिए कहेंगे तुम प्रतिदिन आवृत्ति करते हो। उदाहरण तीन। पांच वाक्य दिए गए हैं। प्रत्येक वाक्य में शब्दों को सुधारना है। चलिए एक एक करके वाक्यों को सुधारेंगे। पहला वाक्य, मैं मन लगाकर पढ़ता हूँ। उत्तर, हूँ। हूँ में बड़ा ऊ होना चाहिए। मैं मन लगाकर पढ़ता हूँ। दूसरा वाक्य, राज का परिवार छोटा है। परिवार शब्द को ध्यान से देखिए। परिवार, परिवार में छोटी ई होनी चाहिए। राज का परिवार छोटा है। तीसरा वाक्य, मैं मेरी बहन के साथ जाती हूँ। मैं का प्रयोग मेरी के साथ नहीं हो सकता है, इसीलिए कहेंगे मैं अपनी बहन के साथ जाती हूँ। चौथा वाक्य, छात्र का बस्ता बड़ा है। बस्ता शब्द को ध्यान से देखिए।
बस्ता में पूरा स नहीं है, बल्कि हलंत स। छात्र का बस्ता बड़ा है। पांचवा वाक्य, तीन बजे कक्षा समाप्त हुई। तीन को ध्यान से देखिए और गलती सुधारिए। तीन त बड़ी ई न होता है तीन। तीन बजे कक्षा समाप्त हुई। चलिए अब हम तीसरा उदाहरण देखें। पांच वाक्य दिए गए हैं। प्रत्येक वाक्य में एक शब्द गलत लिखा गया है। चलिए एक एक करके उनको सुधारते हैं। पहला वाक्य, मेरे नाना जी मंदिर जाएगा। ठीक से देखिए, मेरे नाना जी आदर सूचक शब्द है। इनके साथ क्रिया को कैसे लिखेंगे? आएंगे। मेरे नाना जी मंदिर जाएंगे। दूसरा वाक्य, टोकरी में लीचियां हैं। लीचियां शब्द को ध्यान से देखिए तो। लीचियां, लीचियां को बहुवचन रूप में लिखते समय बड़ी ई छोटी ई का रूप ले लेती है। तीसरा वाक्य, मेरा मित्र का घर दूर है। गलती पहचानिए। मेरे मित्र के बाद कारक है, इसीलिए मेरे मित्र का घर दूर है। चौथा वाक्य, राजू मिठाइयों खाना पसंद करता है। मिठाइयों को ठीक से देखिए।
मिठाई शब्द को बहुवचन रूप लिखते समय बड़ी ई छोटी ई का रूप ले लेती है और अंत में या जोड़ा जाता है, इसीलिए बनता है मिठाइयाँ। राजू मिठाइयाँ खाना पसंद करता है। पांचवा वाक्य, मेरा कक्षा बड़ी है। मेरी कक्षा शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, इसीलिए कहेंगे मेरी कक्षा बड़ी है। आज की पहेली, पानी पीकर मैं मर जाऊं, जल जाए जो आए पास। सोचिए तो मैं कौन हूँ? उत्तर है आग। आज की कक्षा यही समाप्त होती है। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।